जब भोर का समय था येशु को कैफा के पास से गवर्नर के किले मिले गए यहूदी किले के भीतर नहीं जाना चाहते थे क्यूंकि वे अपने आपको शुद्ध बनाए रखना चाहते थे ताकि फसह का भोजन खा सकें तब पिलातुस उनके पास बाहर निकलाया और कहा तुम इस व्यक्ति पर क्या रोब लगाते हो यदि उसने अपराध नहीं किया होता तो हम उसे तेरे पास नहीं लाते तुम ही इसे ले जाकर अपनी विवस्था के अनुसार उसका न्याय करो हमें अधिकार नहीं कि किसी का प्राण ने ये इसलिए हुआ कि यीशु की वो बात पूरी हो जो उसने ये संकेट देते हुए कही थी कि उसकी मृत्यू कैसी होगी तब पिलातुस फिर के लेके भीतर गया और ये इसु को बुलाया क्या तो यहुदियों का राजा है क्या ये प्रश्न तेरी और से हैं या किसी दूसरे ने मेरे विशे में तुझ से कहा तु क्या सोचता है मैं यहुदी हूँ तेरी ही जाती और प्रधान याजकोंने तुझे मेरे हाथ सौपा है तुने क्या किया है मेरा राज्य इस संसार का नहीं है यदि मेरा राज्य इस संसार का होता तो मेरे सेवक लड़ते कि मैं यहुदियों के हाथ सौपान ना चाहता परन्तु मेरा राज्य यहां का नहीं है तो क्या तू राजा है तू कहता है कि मैं राजा हूँ मैंने इसलिए जन्म लिया और इसलिए संसार में आया हूँ कि सत्य की गवाही तू जो कोई सत्य का है मेरी सुनता है और सत्य क्या है? फिर पिला तोस यहूदियों के पास निकल गया और उनसे कहा मैं तो उसमें दंड देने योग्या कोई दूश नहीं बाता पर तुम्हारी ये रीती है कि मैं तुम्हारे लिए एक व्यक्ती को छोड़नु और अर्पा पो छोड़नु हाँ बेपाँ बड़ बाइग नाकुता बड़ भाइग नाकुता